ऐसे ही का तमाम ये कंगो दीवार है, कैसा ही रंगो रूप है पैसा ही माल है।
नमस्कार, मैं हूं शुभम शंखधर, आप देख रहे हैं Money9। समय हो गया है आपके favourite prime time show Money Central का। मेरे साथ स्टूडियो में Money9 के एडिटर anshuman tiwari जी जुड़े हैं। आज दिन की सबसे बड़ी खबर जो है वो है अमेरिका से चीन से। अमेरिका के stock market में चीन की जो कंपनियां लिस्ट थीं उन पर संकट के बादल मंडरा रहे थे। जी हां, मंडरा रहे थे, अब नहीं मंडरा रहे हैं। क्या डील हुई, कौन सी डील हुई, उस पर विस्तार से आज चर्चा करेंगे अंशुमान जी के साथ। और इसके अलावा कौन सी खबरें आज मनी सेंट्रल का हिस्सा हैं उसको जानने के लिए आप देखिए ये ऑन the show. शुरुआत होगी, क्या बंद हो जाएगी Free ration स्कीम? मंदी दूर करने के लिए आ सकता है राहत पैकेज। कैसा होगा ये राहत पैकेज, इस पर चर्चा होगी। उत्पादन में कटौती के बाद भी क्यों नहीं टिकी तेल की तेजी? क्या शेयर बाजार की तेजी पर लगेगा ब्रेक? adani ग्रुप को supreme court से बड़ी राहत, किस मामले में और क्या राहत है, इस पर चर्चा होगी। और अमेरिका चीन में हुई बड़ी डील, जैसा मैंने आपको बताया एक डील हुई है, इसके बारे में हम आज समझेंगे। केंद्रीय पूल में गेहूं का स्टॉक लगातार कम हो रहा है, जिस वजह से गेहूं और आटे की कीमतों में बढ़ोतरी की आशंका बढ़ गई है। 1 सितंबर को केंद्रीय पूल में गेहूं का कुल स्टॉक 250 लाख टन दर्ज किया गया, जो 14 वर्षों में सितंबर की शुरुआत का सबसे कम स्टॉक है। बाजार में गेहूं और आटे की कीमतों में जब भी बढ़ती हैं तो सरकार अपने भंडार से ओपन मार्केट में गेहूं की बिक्री बढ़ाती है, जिससे कीमतें काबू में रहती हैं। लेकिन इस साल गेहूं और आटा पहले से ही महंगा चल रहा है और सरकार के पास ओपन मार्केट में गेहूं की सप्लाई बढ़ाने का ज़्यादा स्कोप भी नहीं है। ज़्यादा क्यों? क्योंकि वहां पर ज़्यादा स्टॉक भी नहीं है। सर, केंद्रीय पूल की मौजूदा स्थिति देखकर आपको क्या लगता है कि Free ration स्कीम आगे सरकार चला पाएगी?
शुभम, केवल गेहूं के stocks की बात नहीं है, हमारे पास जो सूचना उस हिसाब से चावल का स्टॉक भी सेंट्रल पूल में जो जुलाई और अगस्त के आंकड़े थे उस हिसाब से वो बफर नॉर्म्स के लगभग करीब था या उससे नीचे था, करीब करीब 16% नीचे था, 2.2 मिलियन टन के आसपास का चावल के स्टॉक की स्थिति भी यही है। और उस समय से ही गेहूं के स्टॉक के बाद से बराबर इस बात की चिंता है कि प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना जिसमें 80 करोड़ लोगों को सस्ता राशन और मुफ्त राशन दिया जा रहा है, उसे कैसे जारी रखा जाएगा। और शायद यही वजह थी कि जो भारतीय खाद्य मंत्रालय है उसने 30 सितंबर तक राज्यों को फूड ग्रेन उठाने की छूट दी थी, stocks की जो सीमा तय की थी कि वो सेंट्रल पूल से 30 सितंबर तक इस अनाज को उठा सकते हैं।
छूट दी।
इसके बाद अभी हमारे सामने कोई नतीजा स्पष्ट रूप से सामने नहीं है, लेकिन जैसा आपने इस खबर में देखा कि गेहूं का स्टॉक रिकॉर्ड लेवल से नीचे तक है। हालांकि खरीफ की सोइंग का और खरीफ की खरीद का आंकड़ा सरकार ने गेहूं की तरह ही ज़्यादा रखा है, लक्ष्य ज़्यादा रखा है, पर हमने देखा है कि सरकारी खरीद गेहूं की भी इस साल काफ़ी कमज़ोर रही थी, सरकार को उसकी सीमा बढ़ानी पड़ी थी। और चावल की भी खरीद कितनी हो पाएगी ये हमें खरीफ की फसल का आखिरी आंकड़ा मिलने के बाद, बुवाई के बाद और उसके बाद जब हार्वेस्ट आएगी तो उसे दिखाई देगा।
यहाँ दुविधा यह है कि ऐसी परिस्थिति में या तो सरकार को अनाज का आयात करना पड़ेगा अगर इस स्कीम को रन करना है, नहीं तो फिर इस स्कीम पर अनाज के वितरण में थोड़ी बहुत कमी की संभावना बनती दिखाई दे रही है। हालांकि स्पष्ट रूप से सरकार ने अभी तक इसमें कुछ नहीं कहा है, लेकिन सरकार के आंकड़े, सरकार के भीतर और सरकार के आधिकारिक आंकड़े ये मान रहे हैं कि वीट और चावल के स्टॉक में कमी आई है, गिरावट आई है, जो कम से कम बाजार की दृष्टि से तो एक स्पष्ट रूप से संकेत है कि सरकार अगर मुफ्त अनाज की स्कीम ना भी बंद करे, लेकिन बाजार में जो मांग और आपूर्ति का संतुलन है दोनों अनाजों को लेकर, गेहूं और चावल को लेकर, वो तो बिगड़ा हुआ ही है इस साल और ये शायद अगली रबी की फसल तक चलेगा।
बिल्कुल, और ये महत्वपूर्ण होगा देखना क्योंकि ये सरकार के लिए जटिल होगा, मुश्किल होगा ये फैसला लेना कि इस स्कीम को मौजूदा स्टॉक को देखते हुए जारी रखा जाए या नहीं। एक तरफ महंगाई को नियंत्रण करने के लिए रिजर्व बैंक ब्याज दरें बढ़ा रहा है ताकि अर्थव्यवस्था में लिक्विडिटी को घटाया जा सके, और दूसरी तरफ सरकार का कहना है कि अर्थव्यवस्था में सुधार के लिए रिजर्व बैंक की सहायता से जरूरी प्रोत्साहन मुहैया कराए जाएंगे। सोमवार को वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने यह बयान दिया कि वित्त मंत्री ने यह कहा कि अर्थव्यवस्था को प्रोत्साहन दिया जाएगा, हालांकि ये नहीं बताया कि ये प्रोत्साहन किस तरह दिया जाएगा, लेकिन अगर ये प्रोत्साहन राहत पैकेज की तरह हुआ, उससे अर्थव्यवस्था में लिक्विडिटी फिर लौटेगी और रिजर्व बैंक के जो सारे प्रयास हैं लिक्विडिटी को कम करने के, मांग को श्रिंक करने के, सिकोड़ने के, उसको धक्का लगेगा। सर, फिर ये राहत पैकेज किस तरह का हो सकता है?
हाँ शुभम, भारतीय अर्थव्यवस्था का यूके को पछाड़ कर आगे होने की जो पूरी चर्चा थी 48 घंटे बाद वो अब बैठ गई और अब वास्तविकताएं सरकार की मेज पर हैं। वित्त मंत्री के बयान के कई सारे अर्थ हैं जिन्हें हम भीतर से खोलकर पढ़ सकते हैं। पहली चीज़ तो ये कि इस तिमाही का आंकड़ा रिजर्व बैंक और सरकार की अपनी उम्मीदों से काफ़ी ख़राब था भारत में, और अब चूंकि भारत में पूरी तरह बाजार खुल चुके हैं, पेंटअप डिमांड आकर निकलने के सारे आकलन ज़मीन पर आ चुके हैं, ब्याज दरें बढ़ रही हैं, महंगाई के कारण मांग में कमी आ रही है, तो सरकार कितना भी इधर उधर करे लेकिन उसे कुछ सच्चाइयां तो स्वीकार करनी पड़ेंगी कि अर्थव्यवस्था में आने वाले हफ्तों महीनों में, क्वार्टर्स में गिरावट आएगी, जो रिजर्व बैंक ने भी कहा है, बाकी लोगों ने भी कहा है। और हालांकि सरकार उत्साही तौर पर यह दावा कर सकती है कि भारत के आर्थिक विकास दर 7% से ऊपर रहेगी, लेकिन जितने आकलन एक साथ भारत के जीडीपी आंकड़े होने के बाद आए हैं, जिन्हें डिनाई नहीं किया जा सकता, नकारा नहीं जा सकता, वो सब 7% से नीचे के हैं। अब यहां दुविधा ये है, वित्त मंत्री का संकेत बहुत स्पष्ट जानकारियों के साथ नहीं आया, पर वित्त मंत्री ने कहा कि सरकार अपनी तरफ से कोशिश करेगी कि वो अर्थव्यवस्था को स्टिमुलेट करे या उसमें पूंजी लगाए। अब यहां से हम दो तीन अलग अलग संभावनाओं पर विचार कर सकते हैं। पहली संभावना ये कि केंद्र सरकार के पास इतने फंड्स कहाँ हैं कि वो इकोनॉमी को स्टिमुलेट करे। हमने पूरे कोविड के लॉकडाउन के दौरान जो मैक्सिमम स्टिमुलेशन भारत में देखा सरकार की तरफ से, वो सब कर्ज आधारित था। अगर आप पूरे उस पैकेज को देखें जो 2 लाख 20 लाख करोड़ रुपए के आसपास का पैकेज आया था अलग अलग किश्तों में, जब भारत में लॉकडाउन हुआ था, अर्थव्यवस्था में गिरावट आया था, 70-80% उसका बजट से कोई सीधा आउटगो नहीं था।
मतलब नहीं था, बिल्कुल
सारी चीज़ें क्रेडिट गारंटी के तौर पर थी, बैंकों से कर्ज दिलाने के तौर पर था, मॉरिटोरियम के तौर पर था। तो सब कुछ इस बात पर निर्भर था कि रिजर्व बैंक बाजार में सस्ती पूंजी देगा और उससे कर्ज उठाए जाएंगे। 3 लाख करोड़ रुपए की अतिरिक्त पूंजी भी रिजर्व बैंक ने बाजार में छोड़ी थी अर्थव्यवस्था को पटरी पर लाने के लिए, उबारने के लिए, जिस पर लॉकडाउन का असर हुआ था। उस पूंजी के इतने बड़े निवेश के बावजूद, इस सस्ते कर्ज के बाद भी भारतीय अर्थव्यवस्था में वो बाउंस बैक नहीं दिखा जिस बाउंस बैक की उम्मीद थी।
उम्मीद थी,
और यहां से अब सरकार का पूरा आकलन फंस चुका है। रिजर्व बैंक ने साफ कह दिया है कि महंगाई बढ़ रही है, वो ब्याज दरें में बढ़ोतरी जारी रखेगा और रेपो रेट 6.5% के आसपास जाएगी, यानी कर्ज महंगा होने की ट्रेजेक्टरी पूरी तरह से साफ है। आज रिजर्व बैंक गवर्नर का भी एक भाषण अलग अलग जगह छपा है जहां उन्होंने भी इस बात पर संकेत दिया है। सरकार कैसे अर्थव्यवस्था में वापसी, मांग की वापसी कैसे कर सकती? दो ही विकल्प हैं। एक विकल्प ये कि सरकार और ज्यादा कर्ज ले और ज्यादा महंगाई बढ़ाए, जो शुभम ने आपको बताया कि बाजार से तो पैसा वापस खींचा जा रहा है और वापस पैसा छोड़ने की कोई गुंजाइश नहीं दिखाई देती, क्योंकि रिजर्व बैंक, अब तो रिजर्व बैंक ने अपनी जो मौजूदा पाइपलाइनें थी, जिन पाइपलाइन से वो बाजार में पैसा छोड़ रहा था, वो भी सब बंद कर दी हैं, बहुत सीमित बचा।
बंद कर दिया,
और दूसरी चीज, एक सरकार के लिए 7%, 6.5-7% पर कर्ज लेना भी मुश्किल होगा। दूसरा तरीका यह कि सरकार टैक्स में कमी करे, जीएसटी घटाए, लोगों को के हाथ में ज़्यादा पैसा छोड़े, उनके हाथ उन्हें त्यौहार से पहले खर्च करने के लिए प्रेरित करे। ये काम सरकारें आसानी से कर सकती हैं अगर अपने वो खर्चे सीमित करें, क्योंकि हमने ये देखा है कि पूरे यूरोप में महंगाई से निपटने के लिए वहाँ की सरकारें अपने देश के लोगों को टैक्स में कमी कर रही हैं, उनके हाथ में पैसा छोड़ रही हैं। पर दुविधा यहाँ यह है कि सरकार, केंद्र और राज्य सरकारों के खर्च इस बुरी तरह बढ़े हुए हैं, बजट इतनी बुरी तरह असंतुलित है कि केंद्र सरकार ने तो उल्टा घोर मंदी और महंगाई के बीच में जीएसटी बढ़ा दिया।
बढ़ा दिया, बिल्कुल
तो टैक्स का बोझ जो लोगों की मांग को तोड़ता है वो पिछले महीनों में बढ़ा है बजाय घटने के। तो वो कौन सा Stimulus होगा जो इकोनॉमी के लिए आएगा जिसमें कर्ज नहीं होगा ये कहना मुश्किल है। और जब तक टैक्स में कमी नहीं होगी, लोगों के हाथ में थोड़ा ज़्यादा पैसा नहीं रखा जाएगा खर्च करने के लिए, तब तक ये जो छोटी कारें, मोबाइल और तमाम चीज़ों की डिमांड है इसमें बढ़ोतरी नहीं होगी, क्योंकि कर्ज के जरिए सस्ता कर्ज देकर इनकी मांग बढ़ाने, बाजार में निवेश बढ़ाने, कंपनियों को नए निवेश के लिए प्रेरित करने का पूरा दौर पिछले 12 महीनों में, 16 महीनों में खत्म हो चुका।
खत्म हो चुका।
कंपनियां अब आगे डिमांड देखेंगी तो निवेश करेंगी, ऐसा महसूस हो रहा है।
सर, कल आरबीआई गवर्नर ने एक और बयान दिया, कहा कि बाजार में बहुत तेज उतार चढ़ाव है, रुपए की रोशनी में देखें इस उतार चढ़ाव के क्या मायने हैं, क्या संकेत देना चाह रहे थे गवर्नर?
आरबीआई गवर्नर ने दो बातें कही उनके बयान से संकेत निकाला जा सकता है कि रिजर्व बैंक पूरी कोशिश कर रहा है कि वो जो रुपए में गिरावट की संभावनाएं, अंतर्धारणा है, उसे थाम सके। उन्होंने उनके बयान का मतलब था, उन्होंने एक शब्द का इंग्लिश में इस्तेमाल किया कि रूपी की वीकनिंग की जो एक्सपेक्टेशंस हैं या जो उनको वो एंकर करने की कोशिश कर रहे हैं। यानी रिजर्व बैंक मान रहा है कि बाजार में रुपया और गिरता रहेगा, वो उसे थामने के लिए विदेशी मुद्रा भंडार का इस्तेमाल कर रहा है। और हम लगातार देख रहे हैं कि विदेशी मुद्रा भंडार का इस्तेमाल तेजी से हुआ है रुपए को रोकने के लिए। मेरे पास आंकड़ों के हिसाब से अगर आप देखें तो करीब 6.5% के आसपास रुपया गिर चुका है। और अगर आप पूरा विदेशी मुद्रा भंडार देखें, अगस्त 26 से 25 फरवरी में भारत का विदेशी मुद्रा भंडार 631 बिलियन डॉलर था और 26 अगस्त को 561 बिलियन डॉलर रह गया। इसमें बड़ा हिस्सा रिजर्व बैंक की तरफ से रुपए की को कमजोर होने से रोकने में डाला गया है। लेकिन उन्होंने यह भी संकेत दिया कि जैक्सन होल में अमेरिकी फेडरल रिजर्व के मुखिया जीरोम पावल की स्पीच के बाद दुनिया भर के बाजारों में जबरदस्त उतार चढ़ाव आया। कल के मनी सेंट्रल में हमने इस पर विस्तार से चर्चा भी की डॉलर की मजबूती के कारण।
चर्चा भी।
तो उनका यह भी कहना था इशारे में कि एक सीमा से अधिक रिजर्व बैंक रुपए की गिरावट को थामने में कामयाब नहीं हो सकेगा, इसलिए जितना संभव है रिजर्व बैंक रुपए को रोकने की कोशिश करेगा। बहुत ही थिन डिवाइडिंग लाइन है, बहुत सी पतली सी रस्सी है रिजर्व बैंक जिस पर चल रहा है, जिसमें कि विदेशी मुद्रा भंडार का स्तर अगर एक बार और नीचे गया, अभी रिजर्व बैंक के कंफर्ट लेवल के हिसाब से माना जा रहा है कि जो मौजूदा रिजर्व है वो 8-9 महीने के आयात के, लेकिन इससे नीचे जाता है तो फिर रिजर्व बैंक के लिए रुपए पर मनोवैज्ञानिक दबाव रोकना मुश्किल होगा। और इसलिए इस बात की चिंता आज उनके बयान में हमें पढ़ने में दिखाई देती है। हालांकि भारत का विदेशी मुद्रा भंडार अभी ऐसी स्थिति में नहीं है कि तात्कालिक तौर पर कोई बड़ी चिंता हमें दिखाई दे रही हो।
तेल उत्पादक देशों के संगठन ओपेक प्लस की तरफ से सोमवार को उत्पादन कटौती के फैसले के बाद कच्चे तेल की कीमतों में तेजी देखी गई। विदेशी बाजार में ब्रेंट क्रूड का भाव $75 के ऊपर निकला, जबकि WTI crude $89 के करीब कारोबार कर रहा है। ओपेक प्लस देशों ने सोमवार को फैसला किया कि अक्टूबर से अपने रोजाना तेल उत्पादन में 1 लाख बैरल की कटौती करेंगे। पिछले महीने ओपेक प्लस देशों ने रोजाना उत्पादन में इतनी ही लगभग बढ़ोतरी का फैसला लिया था, लेकिन भाव नीचे आते देख संगठन ने फिर से उत्पादन में कटौती की घोषणा कर दी। सर, कटौती की ये घोषणा हुई, उसके बाद कीमतों में कुछ तेजी देखी गई, जरूर देखी गई, लेकिन वो तेजी टिकी नहीं। आज अगर हम देखें तो ब्रेंट क्रूड और WTI crude दोनों में गिरावट है। क्या वजह थी कि तेल की तेजी नहीं टिकी?
हाँ, ये दो तीन दिलचस्प घटनाक्रम हुए जो कल से 24 घंटे में दुनिया के तेल बाजार में दिखाई दिए। जैसे हमने कल भी कहा था कि दुनिया का तेल का जो कच्चे तेल का बाजार है वो इतना ज़्यादा वॉलेटाइल और इनइलास्टिक है कि थोड़ी बहुत अगर मांग आपूर्ति में बढ़ोतरी होती है तो हम कीमतों में बहुत बड़ा फर्क देखते हैं। फ्यूचर्स के सौदों में तो हमने $100 से और 95-90 डॉलर का रेंज काफ़ी बार देखा है।
ओपेक का कल का फैसला दो वजहों से बाजार पर की अंतर्धारणा को बदल नहीं पाया। हाँ, पहली वजह ये कि ऐसी बाजार में चर्चा थी कि रूस को ये पता था कि ओपेक के देश अपने उत्पादन में अब बढ़ोतरी नहीं करेंगे बल्कि कटौती करके उसे प्री कोविड से पहले वाले लेवल पर ले जाएंगे, इसलिए रूस ने बाजार में पहले से ही काफ़ी तेल छोड़ रखा था और इसलिए जो बाजार में मांग की कमी की, सप्लाई की कमी की संभावना थी, वो सप्लाई की कमी की संभावना रूस की तरफ से ख़त्म कर दी गई थी। और यहीं से ओपेक और ओपेक प्लस के बीच में एक बंटवारा दिखाई दिया, यानी रूस ये चाहता है कि बाजार में उसका तेल बिकता रहे। हम उस पर आगे आएंगे कि रूस के तेल को बेचने को लेकर और जो दूसरी तरफ से जो चुनौतियां बन रही हैं या जो पेशबंदी चल रही रूस को रोकने की, वो क्या है। दूसरी महत्वपूर्ण बात यह कि हमने WTI और ब्रेंट में, यानी दो जो क्रूड के कच्चे तेल के दो पैमाने हैं, एक अमेरिका का WTI और दूसरा ब्रेंट, इन दोनों में एक डाइवर्जेंस देखा शुभम। WTI की ग्रोथ ज़्यादा तेज थी, यानी कि ब्रेंट की कीमतों पर तो इस फैसले का थोड़ा मिला जुला असर हुआ, पर WTI पर इसे सीधा असर नहीं पड़ा, WTI की कीमतें थोड़ी ऊंची दिखाई देती रहीं। और तीसरी और सबसे महत्वपूर्ण बात यह कि बाजार ये मान रहा था कि ओपेक देश कुछ गहरी कटौती करेंगे और ज़्यादा कटौती करेंगे उनकी एक्सपेक्टेशन के हिसाब से, क्योंकि उन्हें वो ये मान रहे थे कि ओपेक देश आने वाले समय में जो मांग में कमी आने वाली है, मंदी, उसे भी प्रोटेक्ट करने की कोशिश करेंगे इस कटौती से।
वो सिंबॉलिक रह गई
सिर्फ यही नहीं करेंगे कि अपने पुराने उत्पादन बढ़ोतरी को वापस लेंगे, वो कटौती ओपेक देशों ने नहीं की है। इसलिए ये तीन बड़ी वजह थी। और चौथी बड़ी वजह यह कि अंतर्राष्ट्रीय बाजार में मंदी का खतरा लगातार बना हुआ है बढ़ने का, क्योंकि यूरोप के अर्थव्यवस्थाओं में मंदी ऑलमोस्ट दिखने लगी है, अमेरिका में मंदी की संभावना है, ब्याज दरें बढ़ती रहेंगी। तो वैसे भी ओपेक देश मान रहे हैं या कि तेल बाजार में उतनी मांग अब नहीं रहने वाली है जितनी पहले रहेगी। और चीन की अर्थव्यवस्था, जिस पर हम बार बार आपसे चर्चा करते हैं, चीन की अर्थव्यवस्था में अभी मांग बढ़ने के संकेत नहीं है। कई तरीके के संकट हैं, पर्यावरण से लेकर बैंकिंग से लेकर रियल एस्टेट तक, जिनके कारण बाजार में मांग में कमी की संभावना है। अब यहां से जो अगला परिदृश्य में दिखाई देता है कि ओपेक देश शायद आने वाले समय में उत्पादन में कटौती का एक फैसला और कर सकते हैं आने वाले समय में, यदि उन्हें ये दिखाई देता है कि कच्चे तेल की कीमतें 90-92 डॉलर से नीचे जाती हैं।
और ले सकते।
इस बात का संकेत है। दूसरी निगाहें उनकी इस बात पर हैं कि रूस के कच्चे तेल पर जो प्राइस कैप लगाया जाना है, यानी रूस को एक निर्धारित सीमा पर एक निर्धारित प्राइस बैंड पर तेल बेचने के लिए बाध्य किया जाना, वो फैसला क्या होता है और वो कौन सा प्राइस बैंड G7 देश तय करते हैं और रूस उस पर कैसी प्रतिक्रिया करता है, क्योंकि इसके बाद दुनिया के तेल बाजार में एक और बड़ा उथल पुथल हमें दिखाई देगा जब ये फैसला हो जाता है।
बिल्कुल, और अभी जब हम बात कर रहे हैं तब ब्रेंट क्रूड 2.75% से ज़्यादा टूट चुका है, $93 के करीब पहुंच गया है। रूस के crude oil के भाव पर कैपिंग को लेकर G7 देशों के प्रस्ताव पर भारत की तरफ से कुछ शर्तें रखी गई हैं। रिपोर्ट की माने तो कैपिंग के प्रस्ताव को भारत तभी मानेगा जब ईरान और वेनेजुएला से तेल की सप्लाई सुनिश्चित की जाएगी। भारत को अपनी जरूरत का 85% तेल आयात करना पड़ता है और मौजूदा समय में कच्चे तेल के वैश्विक बाजार में सप्लाई सीमित है। ऐसे में रूसी crude oil के भाव पर कैपिंग के प्रस्ताव को भारत तब तक नहीं मानेगा जब तक सप्लाई की स्थिति सुधार नहीं होती है, जब तक वो सुधरती नहीं दिखती है, भारत इस प्रस्ताव को नहीं मानेगा। सर, क्या रूस के oil पर कैपिंग सफल हो पाएगी मौजूदा स्थिति को देखते हुए, जैसे भारत ने शर्तें रख दी हैं?
दो बड़ी चीजें हैं रूस के तेल की कैपिंग के ऊपर। रूस के तेल को एक निर्धारित की सीमा से अधिक कीमत पर ना बेचने की शर्त लगाने पर व्यवहारिक रूप से भी और कूटनीतिक रूप से भी। कूटनीतिक रूप से हमें देख रहे हैं कि दुनिया की जो बड़ी अर्थव्यवस्था हैं, जो रूस के तेल के ग्राहक के बड़े ग्राहक हैं, जिन्होंने अंतर्राष्ट्रीय प्रतिबंधों को बाईपास करके या अंतर्राष्ट्रीय प्रतिबंधों के बावजूद रूस से खूब तेल खरीदा पिछले 3-4 महीनों के दौरान भारत और चीन ने, उन्होंने इस कैपिंग के प्रस्ताव को, उसमें खासतौर से भारत ने, ऐसा आज रिपोर्ट हुआ है कि भारत ने रूस के तेल के ऊपर मूल्य सीमा लगाने के प्रस्ताव पर सवाल उठाए हैं। भारत की आशंका या चिंता यह है कि G7 देशों को पहले यह निर्धारित करना पड़ेगा कि अगर रूस का तेल बाजार से बाहर जाता है तो अन्य देशों का तेल बाजार में आना शुरू हो जाए।
आएगा
वेनेजुएला के ऊपर हम एक बार Money9 में चर्चा कर चुके हैं। वेनेजुएला दबाव बना रहा है कि उसे अपना तेल बाजार में बेचने की कोशिश की जाए। ईरान को लेकर अभी चीज़ें अधर में है कि ईरान के ऊपर से प्रतिबंध हटाए जाएंगे कि नहीं हटाए जाएंगे। तो भारत और चीन जैसे देश जो तेल की कीमतों से, कच्चे तेल की कीमतों से जिनकी अर्थव्यवस्थाएं बुरी तरह प्रभावित होती हैं, वो ये एक तरह से संकेत दे रहे हैं कि G7 देशों को बाजार में आपूर्ति सुनिश्चित पहले करनी चाहिए, फिर रूस के तेल पर कैपिंग लगानी चाहिए।
कैपिंग लगानी
और यहीं से एक ऑपरेशनल चैलेंज G7 देशों के लिए आता है। पहली चीज तो दुनिया के ताजा इतिहास में, पिछले 100-200 साल के इतिहास में कभी ऐसा नहीं हुआ जब मार्केट में किसी एक देश को किसी एक खास कीमत पर चीज बेचने के लिए बाध्य किया गया हो।
बात देखिए
यह मार्केट के मैकेनिज्म में G7 देशों का अपना इंटरवेंशन है, जो व्यवहारिक रूप से सफल होगा कि नहीं होगा इस पर सवाल है। यह पूरा मैकेनिज्म सिर्फ एक चीज पर टिका है कि यूरोप अपनी इंश्योरेंस कंपनियों से यह कहेगा कि वो रूस से तेल उठाने वाली शिपिंग कंपनियों को बीमा ना दे। रूस ने कल पलटवार करते हुए यह कहा है कि जो कंपनियां प्राइस कैप फॉलो करेंगी उनको हम तेल नहीं देंगे।
नहीं देंगे, राइट,
अब यहां से हो सकता है कि दुनिया के कुछ देशों में कंपनियां बट जाएं, क्योंकि हमने ग्रीस पर एक बार विस्तार से चर्चा की थी। ग्रीस की शिपिंग लाइंस ने प्रतिबंधों के बावजूद रूस से तेल उठाया और रूस ने रिकॉर्ड एक्सपोर्ट किया तेल का प्रतिबंध के बावजूद। अब अगर ऐसी परिस्थिति बनती है और सारी कंपनियां इंश्योरेंस की शर्तें नहीं मानती हैं या इंश्योरेंस की प्रतिबंध की शर्तें नहीं मानती हैं, तो रूस का कच्चा तेल बाजार में आता रहेगा। पहली चीज। दूसरी चीज है कि अगर मान लीजिए ये सारी शर्तें निर्धारित हो जाती हैं और बाजार में रूस के कच्चे तेल की आपूर्ति कम हो जाती है, तो फिर हमें कच्चे तेल की कीमतों में बढ़ोतरी का एक बड़ा दौर दिखाई देगा।
देखने को मिले,
और अगर वो बढ़ोतरी होती है और रूस ने यह कहा है कि अगर उस पर प्राइस कैपिंग लगाई तो बाजार में तेल आपूर्ति करना बंद कर देगा, तो फिर पूरा का पूरा ये जो प्रयास है ना यही सब खत्म हो जाएगा। क्योंकि कोशिश क्या है प्राइस कैपिंग की? कोशिश है कि रूस को सस्ता तेल बेचने पर मजबूर किया जाए, बाजार में पर्याप्त तेल की सप्लाई बनी रहे जिससे कि कीमतें ऊपर ना जाएं और रूस को इतना पैसा भी ना मिले कि वो यूक्रेन पर हमला या बाकी देशों पर हमले जैसी योजनाओं को फिनांस कर सके।
फंड कर सके।
अब ये बहुत ही बहुत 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 क्लोजली निट सारी चीजें हैं जिसका संतुलन बना पाना इतने बड़े बाजार में संभव नहीं है। और मुझे लगता है रूस अंतर्राष्ट्रीय कच्चे तेल की कीमतों में बढ़ोतरी की शर्त पर काफी दबाव बनाएगा और अगर रूस का तेल बाजार से बिल्कुल खत्म हो गया तो फिर कच्चे तेल की कीमतों में एक बड़ी बढ़ोतरी रोकने से रुकेगी नहीं और फिर वो पूरा मकसद प्रभावित होगा। पर यह घटनाक्रम बहुत दिलचस्प ढंग से मूव कर रहा है, हम इस पर करीब से नजर रखे हुए हैं, हम आपको अगले कार्यक्रम में इस पर बताएंगे।
तेल के बाद अब बात गैस की। रूस की तरफ से नेचुरल गैस सप्लाई रोके जाने के बाद यूरोप में गैस की कीमतें आसमान पर पहुंच गई। रूस ने जब से सप्लाई रोकी तब से अब तक यूरोप में नेचुरल गैस की कीमतों में 30% का उछाल देखा जा चुका है। सर, यूरोप के लिए कितना बड़ा संकट है, कितनी बड़ी चिंता है?
यूरोप के लिए इमीडिएटली तो बाजार में गैस की कीमतों में बढ़ोतरी बड़ी चुनौती है, क्योंकि हम लगातार देख रहे हैं कि यूरोप की एक के बाद एक सारी अर्थव्यवस्थाएं महंगाई की और मंदी की चपेट की तरफ बढ़ रही, खासतौर से महंगाई सबसे ज़्यादा है। लेकिन वो देश इससे ज़्यादा प्रभावित है शुभम, जिन्होंने अभी अपने गैस की आपूर्तियों की व्यवस्था नहीं की है। कुछ देशों ने, यूरोप के बड़े देश जैसे जर्मनी और फ्रांस ने अपने अरेंजमेंट कर लिए हैं गैस की आपूर्ति के, लेकिन फिर भी जब तक पूरा यूरोप पूरे दुनिया से गैस की उतनी आपूर्ति सुनिश्चित नहीं कर लेता जितनी आपूर्ति उसको रूस से होती थी, नेचुरल गैस के बाजार में बिल्कुल दूसरा रुख हमें दिखाई देगा। कच्चे तेल का बाजार बिल्कुल दूसरी दिशा में मूव करेगा, पर नेचुरल गैस के बाजार में दुनिया में लगातार तेजी बनी रहेगी। और नेचुरल गैस की महंगाई, जब तक नेचुरल गैस की महंगाई कम नहीं होगी तब तक यूरोप अपने महंगाई से और मंदी से उबरने की उम्मीद भी नहीं कर सकता, क्योंकि जब तक नेचुरल गैस के प्राइसेस 6-7 डॉलर के आसपास नहीं आते हैं तब तक इन देशों में महंगाई में लंबे समय की कमी संभव नहीं है। और इसलिए ये माना जा रहा है कि दुनिया में इस बार जो यूरोप के देश जिस मंदी की तरफ बढ़ रहे हैं उस मंदी का सीधा रिश्ता हाइड्रोकार्बन से है। तो अगर तेजी से गैस की सप्लाई, गैस का उत्पादन, गैस की आपूर्ति, गैस के कंटेनर्स की आपूर्ति नहीं बढ़ी तो यूरोप को लंबे समय तक इस गैस की महंगाई का सामना करना पड़ेगा।
अब वक्त हो गया है Money9 की एक स्पेशल रिपोर्ट का, जो ये बता रही है कि शेयर बाजार में लंबी तेजी पर फिलहाल ब्रेक लगता दिख रहा है।
शेयर बाजार में लंबी गिरावट के बाद आई रिकवरी अब थम चुकी है। विदेशी निवेशकों की खरीदारी पर भी ब्रेक लगा है और घरेलू संस्थागत निवेशक बिकवाली बढ़ा रहे हैं। माहौल ऐसा लग रहा है कि शेयर बाजार में बड़ी तेजी शायद ही दिखे। ऊपर से विदेशी निवेशकों की बिकवाली का एक आंकड़ा और डरा रहा है। विदेशी पोर्टफोलियो निवेशकों ने सितंबर के पहले हफ्ते के दौरान निफ्टी फ्यूचर्स में शॉर्ट पोजीशन बढ़ा दी है। 2 सितंबर को विदेशी पोर्टफोलियो निवेशकों की निफ्टी और बैंक निफ्टी में 85,000 कॉन्ट्रैक्ट की शॉर्ट पोजीशन देखी गई, जो मई के बाद तीसरी सबसे बड़ी शॉर्ट पोजीशन है। शेयर खरीदारी में विदेशी निवेशकों का वह जोश भी गायब है जो जुलाई और अगस्त के दौरान दिखा था। जुलाई और अगस्त के दौरान विदेशी पोर्टफोलियो निवेशकों ने 56,000 करोड़ रुपए से ज्यादा के शेयर खरीदे। सितंबर के पहले दिन भी ये जोश बना हुआ था, लेकिन उसके बाद से एफपीआईज ने बाजार से पैसा खींचना शुरू कर दिया। इधर घरेलू संस्थागत निवेशक भी बिकवाली में लगे हुए हैं। अगस्त के दौरान डीआईआईएस ने 7,000 करोड़ रुपए से ज्यादा की बिकवाली की है। ये वही निवेशक हैं जिन्होंने उस समय बाजार को संभाला था जब एफआईआईज 9 महीने तक एक तरफा बिकवाली में लगे हुए थे। लेकिन अब डीआईआईएस भी बेचने पर आ गए हैं, तो बाजार को बचाएगा कौन? यही डर तो रिटेल निवेशकों को सता रहा है। हालांकि बाजार के जानकार मान रहे हैं डीआईआईएस की बिकवाली सिर्फ प्रॉफिट बुकिंग है और सही समय आने पर उनका निवेश फिर बढ़ जाएगा। एक्सिस डायरेक्ट के वाइस प्रेसिडेंट राजेश पालविया जैन का कहना है कि निचले स्तर से करीब 15% तेजी के बाद डीआईआईएस मुनाफा वसूली में लगे हुए हैं। राजेश का मानना है कि घरेलू संस्थागत निवेशकों के पास अच्छी खासी कैश होल्डिंग है और सही समय आने पर वे फिर से बाजार में एंट्री ले सकते हैं। राजेश पालविया का मानना है कि डेरिवेटिव मार्केट में विदेशी निवेशकों की बिकवाली के पीछे की वजह हेजिंग है। उन्होंने कैश मार्केट में अपनी पोजीशन बढ़ाई है और उस निवेश को सुरक्षित रखने के लिए डेरिवेटिव मार्केट में शॉर्ट पोजीशन ली है। हालांकि राजेश का यह भी मानना है कि मैक्रो पैरामीटर्स अभी भी बाजार के हक में नहीं है। अमेरिकी डॉलर में तेजी बनी हुई है। यूएस का सेंट्रल बैंक अभी भी ब्याज दरें बढ़ाना चाहता है और वैश्विक स्तर पर मंदी की आशंका गहरा रही है। बाजार में अगर गिरावट नहीं भी आई तो इन तमाम वजहों से तेजी आना भी तो मुश्किल है। Money9 के लिए संदीप ग्रोवर की रिपोर्ट।
सर, बाजार में एफआईआईज डीआईआईज दोनों ठिठकते दिख रहे हैं। इस बीच रिटेल निवेशक अगर देखें तो वो कहां खड़े हैं, वो क्या कर रहे हैं?
रिटेल निवेशकों को दो नज़रिए से हम बाजार में के घटनाक्रम को पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं। एक तो हमने जो आपने इस रिपोर्ट में देखा कि जो इक्विटी म्यूचुअल फंड्स हैं उन्होंने बिकवाली की है, उन्हें भी बाजार में वो अपने रिटर्न्स बुक करें। पर एक बड़ा चौंकाने वाला घटनाक्रम या फिनोमेना इस समय बाजार में दिख रहा है, जिसके अपने बहुत सारे घातक और चुनौतीपूर्ण असर भी हैं। बाजार के ताजे आंकड़े बता रहे हैं कि ऑप्शन ट्रेड्स में बहुत तेज बढ़ोतरी हुई है और इस तरीके की चर्चाएं बाजार में हैं कि सामान्य लोग, आम लोग, छोटा बिजनेस करने वाले लोग अब डिफरेंट माध्यमों से बाजार में ऑप्शन ट्रेडिंग कर रहे हैं। मैं आंकड़ा देख रहा था कि 31 अगस्त के तक 5 महीने में एवरेज नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट जो एक महीने में ट्रेड किए जाते थे वो 2.5 गुना बढ़ गए हैं, यानी कि 1 बिलियन से 2.76 बिलियन हो गए हैं फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट्स का या फ्यूचर ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट का बाजार में नंबर हमें बता रहा है। और ये अपने आप में इस बात का संकेत है कि जैसे कैश सेगमेंट में सेबी ने सख्ती करके नए तरीके के नियम लागू किए हैं, उससे बहुत बड़े सौदे या बहुत बड़ा निवेशकों का इंटरेस्ट हमें ऑप्शन ट्रेडिंग में दिखाई दे रहा है। ऑप्शन ट्रेडिंग में रिस्क भी है सामान्य से ज़्यादा, और ऑप्शन ट्रेडिंग में लोगों को मुनाफा भी और फ़ायदा भी है। लेकिन एनएसई के अपने आंकड़े बता रहे हैं कि अभी अगर ये छोटे निवेशक ऑप्शन ट्रेडिंग में जा रहे हैं तो उनके लिए ये ज़्यादा बड़ा रिस्क है, क्योंकि हमारी जो रिपोर्ट बता रही है कि बाजार में इवन बड़े निवेशक भी बहुत संभल कर प्ले कर रहे हैं। तो इसलिए आप भी अगर ऑप्शन ट्रेडिंग में कहीं इंटरेस्टेड हैं या हैं तो थोड़ा संभल कर आगे बढ़ें, क्योंकि ये रिटेल निवेशकों के लिहाज से थोड़ा खतरनाक टेरेन माना जाता है।
कंपटीशन कमीशन यानी सीसीआई ने सोमवार को पेमेंट सर्विस प्रोवाइडर पेयू और बिलडेस्क की डील को मंजूरी दे दी। पेयू ने बिलडेस्क को खरीदने के लिए 4.7 अरब डॉलर का सौदा किया है। करीब एक साल पहले यह डील हुई थी, जिससे अब सीसीआई की मंजूरी मिली है। भारत के इंटरनेट मार्केट में 2018 के बाद वॉलमार्ट और फ्लिपकार्ट की डील के बाद पेयू और बिलडेस्क का सौदा सबसे बड़ी डील है। हालांकि माना जा रहा है कि इस डील के बाद भारत के ऑनलाइन पेमेंट बाजार में पेयू की मोनोपोली बढ़ेगी। सर, इस डील का भारत के बाजार के लिए क्या मतलब है, क्या मायने हैं?
कंपटीशन कमीशन ने इसे शायद मोनोपोली के खतरे के कारण या दोनों कंपनियों की तरफ से कम जानकारी दिए जाने के कारण रोका था। अब शुभम ने आपको बताया कि ये वालमार्ट फ्लिपकार्ट के बाद भारत के टेक्नोलॉजी स्पेस में सबसे बड़ी डील है। बिलडेस्क आमतौर पर सरकारी संस्थाओं के साथ, सरकारी एजेंसियों के साथ, बैंकों के साथ, यूटिलिटीज़ के साथ काम करती है और सरकारी बिलों को प्रोसेस करती है। बिलडेस्क के करीब करीब साल में 90 बिलियन ट्रांजैक्शंस बिलडेस्क हैंडल करती है भारत में, जबकि पेयू प्राइवेट कंपनियों के साथ, ई कॉमर्स कंपनियों के साथ और मोबाइल वॉलेट कंपनियों के साथ काम करती है और ये उनके पेमेंट गेटवे का काम करती है, उनका पेमेंट मर्चेंट्स तक या सेलर्स तक पहुंचाती है। ये करीब करीब 25 बिलियन पेमेंट्स हर साल मैनेज करती है। अब अगर आप ये मिला लें कि दोनों को अगर मिला लें तो दोनों का करीब करीब जो साझा मार्केट ट्रांजैक्शन का साइज है वो अगर आप 90 और 25 बिलियन में मिला लें तो 100 बिलियन के आसपास करीब करीब पहुंच जाएगा, बल्कि उससे ऊपर निकल सकता है।
बन जाता है।
और इसका सीधा असर शुभम जो 2-3 बड़ी कंपनियां हैं जो बाजार में चैलेंजर हैं इनकी, उनके ऊपर दिखाई देगा। उसमें जैसे कि आप की फिनटेक की बाकी कंपनियां हैं, पेटीएम है, रेजर पे है, पाइन लैब्स है जो एक इम्पॉर्टेंट कॉम्पिटिटर है, इन्फीबीम है, एमस्वाइप है, इन कंपनियों के लिए अब ये साझा उपक्रम सबसे बड़ी चुनौती होगा, क्योंकि एक बड़ा हिस्सा बाजार में ऑनलाइन पेमेंट्स का गेटवेज का और बिल पेमेंट का इन कंपनियों के पास जाएगा और बिल डेस्क की खास तौर पर बड़ी हिस्सेदारी सरकारी बैंकों के साथ कारोबार में और उनके पेमेंट्स को लेकर है।
adani समूह से जुड़ी आज दो बड़ी खबरें आई। पहली खबर ये कि adani ग्रुप को, adani पोर्ट को स्पेशली उसकी जो कंपनी है, supreme court से राहत मिली। supreme court ने कहा है कि विशाखापट्टनम पोर्ट ट्रस्ट के साथ करार रद्द होने की वजह से adani पोर्ट को पोर्ट डेवलपमेंट के अन्य कार्यों को करने के लिए आवेदन से नहीं रोका जा सकता। इससे नवी मुंबई के JNPT से जुड़े कार्य के लिए adani अब आवेदन कर सकते हैं, उनका रास्ता खुल गया है। दूसरी खबर यह है कि adani ग्रुप का कहना है कि उन पर जो कर्ज है वो सहनीय स्तर पर है और इंडस्ट्री के स्टैंडर्ड के अनुसार है। आपको याद होगा क्रेडिट साइट की एक रिपोर्ट आई थी, इसमें कहा गया था कि जरूरी है ध्यान रखा जाए इस कंपनी का क्योंकि इन पर बहुत ज्यादा कर्ज है। इस पर कंपनी ने यह सफाई दी है। सर, पहले आपकी टिप्पणी पहली खबर पर, supreme court में जो adani पोर्ट की जीत है ये कितनी बड़ी जीत है?
adani पोर्ट के लिए काफ़ी बड़ी जीत है और इसका असर हमें आज stock market पे भी दिखाई दिया। adani पोर्ट JNPT में एक टर्मिनल बनाना चाहते हैं और adani चूंकि भारत में पोर्ट सेक्टर की सबसे बड़ी कंपनी है और इस फैसले के कारण JNPT port के बोर्ड ने adani का प्रवेश उस टर्मिनल बनाने की परियोजना में रोक दिया था, जिससे भारत के और बाकी बंदरगाहों में जो सरकारी बंदरगाह हैं, जहां जहां नए निवेश की जरूरत है, वहां adani की भविष्य की संभावनाओं पर विराम लग गया था। लेकिन अब इस फैसले के बाद adani पोर्ट को उस विवाद से अलग कर दिया गया जो वाइजाग पोर्ट पर था, जिसका इशारा शुभम ने आपकी तरफ किया है और इसका फायदा हमें आज adani पोर्ट के adani के शेयरों के तौर पर भी दिखाई दिया। दूसरी बात, दूसरी खबर जो adani की तरफ से क्लैरिफिकेशन आया या जो उन्होंने क्रेडिट साइट को अपनी तरफ से सफाई दी, वो है दूसरी खबर। और उस खबर में adani ने बाजार को और जो क्रेडिट रेटिंग एजेंसी है उसे ये स्पष्ट करने की कोशिश की कि उसका डेट टू की रेशियो या उस पर कर्ज का बोझ ज़्यादा नहीं है। उन्होंने यह भी बताया अपने रिप्लाई में कि पिछले 9 साल में जो डेट टू ईबिडा रेशियो है वो 7.6 से टाइम से घटकर 3.2 टाइम्स हुआ है। करीब करीब 16 बिलियन डॉलर की इक्विटी adani ने अलग अलग स्रोत से जुटाई है। तो उनका का दावा था कंपनी का कि उनका डेट मैनेजेबल लेवल पर है। अब बाजार इस बात को कैसे सुनेगा, वो क्या मानेगा कि adani समूह पर कर्ज वास्तव में मैनेजेबल है या adani समूह कर्ज के दबाव में रहेगा, यह फैसला हमें बाजार के stock market के रिएक्शन पर दिखाई देगा।
अब आज दिन की सबसे बड़ी खबर, अमेरिका और चीन के अधिकारियों के बीच पिछले महीने एक समझौता हुआ जिसके तहत अमेरिका को चीन की उन कंपनियों के ऑडिट की जांच का अधिकार मिल गया जो अमेरिकी शेयर बाजार में लिस्ट हैं। इस समझौते से अमेरिका के शेयर बाजारों में लिस्ट चीन की 200 से ज़्यादा कंपनियों के डीलिस्ट होने का खतरा फिलहाल के लिए आप मान सकते हैं कि टल गया है। अमेरिकी शेयर बाजार में चीन की 261 कंपनियां लिस्ट हैं, उनमें से चीन की कई सरकारी कंपनियां भी शामिल हैं। पिछले महीने चीन की 5 कंपनियां शेयर बाजार से डीलिस्ट भी हुई हैं। सर, डीलिस्ट की चेतावनी क्यों दी गई थी अमेरिका की तरफ से?
ये बड़ा दिलचस्प घटनाक्रम है जो ताइवान में चीन और अमेरिका के बीच आमने सामने की पेशबंदी और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर चीन बनाम अमेरिका की तमाम चर्चाओं के बीच है। ये माना जा रहा है कि सितंबर के इस महीने के दूसरे सप्ताह में अमेरिका के ऑडिटर्स की एक टीम हांगकांग पहुंच जाएगी और वो पहली बार china की कंपनियों के खातों की जांच करेगी और इस बात पर china सहमत हुआ है। ये किस्म की डील है, एक किस्म का समझौता है जो चीन और अमेरिका के बीच हुआ है। दरअसल चीन की 30 से 35 से ज़्यादा बड़ी कंपनियां, चीन की बड़ी कंपनियां अमेरिका के स्टॉक एक्सचेंजेस में लिस्टेड हैं और ट्रांसपेरेंसी के मामले में, आंकड़ों के मामले में, उनके वित्तीय कामकाज के मामले में हमेशा चीन की कंपनियों पर अमेरिका में सवाल उठते रहे हैं। अमेरिका ने लगातार दबाव बनाया चीन पर कि उनकी प्रमुख कंपनियां अलीबाबा, बायदू, JD.com, इनके अकाउंट्स अमेरिका के रेगुलेटर्स को दिखाए जाएं, जैसे कि बाकी कंपनियां जो अमेरिकी बाजार में लिस्टेड हैं उनको दिखाया जाता, उन्हें उनके अकाउंट्स अमेरिका के ऑडिटर्स को दिखाए जाते हैं, क्योंकि इसमें बहुत सारे सवाल हैं ऑडिटर्स के जिनका जवाब चीन की कंपनियों ने नहीं दिया। इस पर चीन ने अभी तक सख्ती दिखाई थी, अमेरिका के इस दबाव को मानने से इनकार कर दिया था और इसके बाद इस बात का खतरा था कि चीन की कंपनियों की डीलिस्टिंग की जाएगी। इसके लिए 2024 के पहली तिमाही की समय सीमा तय की गई थी और उसके बाद चीन की कंपनियों की अमेरिका के शेयर बाजार से डीलिस्टिंग, यानी जो बाजार में उनकी ट्रेडिंग है उसको बंद कर दिया जाएगा। ये बहुत बड़ी बात इसलिए है चीन के लिए क्योंकि चीन की कंपनियों के लिए अमेरिका न केवल सेवाओं की दृष्टि से बल्कि पूंजी की दृष्टि से भी बहुत बड़ा बाजार है।
बड़ा
तो अगर दुनिया के सबसे बड़े स्टॉक एक्सचेंज है किसी एक देश की कंपनियां डीलिस्ट होती हैं और मास में डीलिस्ट होती हैं तो उसका असर उसे उसके अंतर्राष्ट्रीय निवेश संभावनाओं पर पड़ता है।
सो अब क्या डील हो गई है जो ये खतरा फिलहाल के लिए टलता दिख रहा है?
ये बड़ी डील है मतलब, और ये आश्चर्य है क्योंकि बहुत सारे लोगों को बाजार में इस बात पर आश्चर्य हो रहा है कि हम एक तरफ बहुत ही आक्रामक किस्म की पॉस्चरिंग चीन और अमेरिका के बीच में देख रहे हैं। ये अपने तरीके की सबसे कॉम्प्रहेंसिव डील है जो चीन और अमेरिका की पब्लिक अकाउंटिंग ओवरसाइट सिस्टम को लेकर की गई है। अमेरिका का जो US public company accounting oversight board है उसने चीन के साथ ये करार किया है। चीन की अमेरिका की टीम है वो चीन पहुंच रही है। हालांकि चीन ने आधिकारिक रूप से इसका इस पर प्रतिक्रिया नहीं दी है, लेकिन चीन ने इस डील की घोषणा या अमेरिका की तरफ से इसकी घोषणा को डिनाई भी नहीं किया। और ये भी संकेत है कि चीन की कंपनियां या चीन की सरकार अपनी कंपनियों के अकाउंट्स इनको दिखाएगी। डील में क्या क्या चीज़ें जांची जाएंगी, कौन कौन से खाते खोले जाएंगे, क्या क्या बताया जाएगा, ये प्रक्रिया काफ़ी लंबी और कॉम्प्रहेंसिव है। इसके बारे में विस्तृत जानकारी बाद में बाहर आएगी। लेकिन शुरुआत में सबसे पहले चीन की जो टॉप टेक कंपनियां हैं, अलीबाबा, बायदू और JD.com, इनके अकाउंट से ये पड़ताल शुरू होगी। मूल रूप से इस डील का से ये जानने की कोशिश की जाएगी, इस संधि से ये जानने की कोशिश की जाएगी कि चीन की कंपनियों का अमेरिका में कामकाज कितना साफ सुथरा है। महत्वपूर्ण बात शुभम यहाँ यह है कि चीन की कंपनियों के ऊपर हमेशा इस बात का आरोप अमेरिका में लगता रहा है कि चीन की कंपनियां दरअसल चीन की सरकार की कंपनियां हैं। चीन की कंपनियों में वहां की कम्युनिस्ट पार्टी की, चीन की सरकार की बड़ी हिस्सेदारी है। वो प्राइवेट कंपनियां सामने से देखने में लगती हैं, लेकिन पीछे वो दरअसल सरकार के उपक्रम है और चीन की प्राइवेट कंपनियां उसे फ्लैग लेकर आगे चलती हैं।
सरकारी काम।
और अगर ऐसी कोई चीज इन कंपनियों के कामकाज से निकलकर बाहर आती है तो फिर दुनिया में एक नए किस्म की डिबेट, बहस शुरू होगी चीन की कंपनियों की पारदर्शिता को लेकर।
सर अब आगे क्या होगा?
ये जांच लंबी चलेगी, ये पड़ताल लंबी चलने वाली है। और इसके बाद पहले चरण में जैसे अलीबाबा, टेंसेंट और बायदू है, उसके बाद फिर कुछ और जो बड़ी कंपनियां हैं जिनके ऊपर आरोप भी हैं, जिन पर ट्रांसपेरेंसी के आरोप भी हैं, वो भी आएंगे। और ये जांच केवल चीन, मेनलैंड china में लिस्टेड कंपनियों में, बीजिंग में की कंपनियों में नहीं होगी, हांगकांग की कंपनियों पर भी होगी, जो हांगकांग में चीन की कंपनियां काम कर रही हैं। यह माना जा रहा है कि अब इसका असर अमेरिकी बाजार में आने वाले चीन के निवेश पर भी पड़ेगा, क्योंकि इस पड़ताल से पता चलेगा कि चीन की कंपनियों के कामकाज कैसे हैं। लेकिन इस पूरे घटनाक्रम में जो पिछले एक साल से चल रहा है, इसके बाद चीन की कंपनियों के stocks अमेरिका में गिरे भी हैं, हांगकांग में भी गिरे हैं और हैं। वैसे भी चीन में टेक्नोलॉजी कंपनियों पर अंदर से क्रैकडाउन चल रहा है। तो जानने की बात, दिलचस्प बात यह है कि राजनेता और दुनिया की कूटनीति एक अलग दिशा में एक अलग तरह से व्यवहार करती है और एक दूसरी दिशा में एक दूसरी तरह से व्यवहार करती है। हम एक तरफ देख रहे हैं कि चीन और अमेरिका एक दूसरे के सामने खड़े हैं, वहीं दूसरी तरफ चीन और अमेरिका, चीन अपनी कंपनियों को अमेरिकी बाजार में सूचीबद्ध बनाए रखने के लिए वो करने को तैयार हो गया जो सामान्य रूप से कोई देश आसानी से तैयार नहीं होता है अपनी कंपनियों के खाते और अकाउंट खोलने के लिए।
नहीं होता है,
ऐसी एक चर्चा हमने साइडलाइंस पर पिछले दिनों में सुनी है, जिस पर अभी मुहर नहीं लगी, लेकिन वो भी सामने आएगी, आ सकती है। दो बार अमेरिका में उच्च स्तर से इस बात का संकेत दिया जा चुका है कि चीन से जो सामान पर ट्रंप ने इंपोर्ट ड्यूटी लगाई थी और जिसके कारण उस आयात का असर अमेरिका की महंगाई पर दिख रहा है, उसमें भी कमी करने किए जाने की संभावना है।
कटौती की जाएगी।
दो बार इसके संकेत उच्च स्तर से दिए जा चुके हैं। अगर ऐसा होता है तो हम बिल्कुल एक पैराडॉक्स देखेंगे कि एक तरफ चीन और अमेरिका के बीच स्ट्रेटेजिक तनातनी है और दूसरी तरफ कारोबारी रिश्तों को सामान्य बनाए रखने की, ठंडा रखने की कोशिश चल रही है।
तो ये था हमारा आज का मनी सेंट्रल। बहुत शुक्रिया सर आपका जुड़ने के लिए, तमाम खबरों पर विश्लेषण के लिए। चलते चलते आपको बताता हूं एक खास शो के बारे में। आज मैं आपको जिस शो के बारे में बता रहा हूं वो है खर्च बहादुर। प्रणव हमारे एंकर हैं जो लेकर आते हैं ये शो, और एक खास शो आप खर्च बहादुर की प्लेलिस्ट में देख सकते हैं जो इस बात पर है कि सेकंड हैंड डील कैसी है आपके लिए। महंगाई है, बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो फर्स्ट हैंड आपको महंगी मिल सकती हैं, तो क्या आपको सेकंड हैंड डील करनी चाहिए, सेकंड हैंड सामान लेना चाहिए, लेना चाहिए तो कहाँ से लेना चाहिए, लेते समय क्या ध्यान रखना चाहिए, ये तमाम सारी चीज़ें आपको इस शो में मिलेंगी। तो तत्काल Money9 का ऐप डाउनलोड कीजिए और खर्च बहादुर की प्लेलिस्ट पर जाकर देखिए कि क्या आपके लिए फ़ायदेमंद है सेकेंड हैंड डील। फिलहाल आज के शो में इतना ही। कल फिर होगी आपसे मुलाकात शाम को 7 बजे। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। नमस्कार।
का तमाम ये तंबो दीवार है, कैसा ही रंगो रूप है पैसा ही माल है।